दोस्तों, क्या मात्र ढाई सौ रुपए के स्टॉक में हम इन्वेस्टमेंट करके लॉन्ग टर्म में मल्टीबैगर रिटर्न्स पा सकते हैं? कौन से वो फैक्टर्स होते हैं जो कि हमें कॉन्फिडेंस देते हैं एज ए Retail इन्वेस्टर ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करने से पहले, ताकि हमें आने वाले समय में मल्टीबैगर रिटर्न्स मिल सकें ऐसे स्टॉक्स में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से stock4retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो दोस्तों, आप लोगों ने विप्रो के बारे में जरूर सुन रखा होगा, राइट? विप्रो अभी छः सौ बयालीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और विप्रो के बारे में हमने ये कहानी जरूर सुनी होगी एज एन इन्वेस्टर कि भाई मात्र कुछ ही हजार के इन्वेस्टमेंट पे करोड़ों का रिटर्न्स मिल रहा है इस share में। तो ऐसी क्या बात हुई कि ऐसे स्टॉक में, विप्रो जैसे स्टॉक में आपको करोड़ों का रिटर्न्स मिला? तो I think अगर आप हमारी वीडियोस फॉलो करते होंगे तो हमने bonus shares, bonus stocks के बारे में डिस्कशंस कर रखे हैं, ठीक। तो विप्रो स्टॉक ने लिटरली हर एक दो साल पे bonus shares इशू कर रखे हैं। प्रीवियस हिस्ट्री आप यहाँ पे देख रहे हैं, बोनस हिस्ट्री विप्रो की, राइट। तो आप समझिए कि आपके पास अगर एक share है, आपको हर एक दो साल पे एक share प्लस फ्री मिलता रहे, मुफ्त मिलता रहे, तो आपके नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ते रहेंगे, ठीक है। share प्राइस भी अगर बढ़ता रहेगा तो नंबर ऑफ शेयर्स इंक्रीज होने के साथ और प्राइस इंक्रीज होने के साथ आपका इन्वेस्टमेंट पे कंपाउंड रिटर्न्स आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। वीडियो में आगे हम डिस्कस करेंगे इसको डिटेल में। फिलहाल के लिए देखते हैं ये पर्टिकुलर स्टॉक जो कि है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड। अब इस स्टॉक के बारे में हमने डिटेल एक्सप्लेनेशन कर रखी है। इस स्टॉक ने bonus share अनाउंस किया था अक्टूबर के महीने में। bonus share इन्होंने अनाउंस कब किया था? अक्टूबर के महीने में। और उस समय हमने देखा कि ये स्टॉक करीब छः सौ सात सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए तो bonus share होता क्या है, इसके बारे में हम डिटेल में इस वीडियो में फ़िलहाल एक्सप्लेन नहीं करने जा रहे हैं। अगर आपको शॉर्ट में जानना है तो मान लीजिए आपके पास सौ शेयर्स हैं, कोई कंपनी अगर वन इस टू वन की रेशियो में bonus share इशू कर दे रही है तो आपको सौ शेयर्स बोनस मिलेंगे, आपके पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स दो सौ हो जाएंगे, प्राइस share का रिड्यूस हो जाएगा फिफ्टी परसेंट से, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे टू इस टू वन की रेशियो में bonus share इशू कर रखा था इंडियन एनर्जी एक्सचेंज ने, यानी कि share प्राइस जो कल की डेट में था दो दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, आज की डेट है तीन दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, कल की जे डेट में जो share प्राइस था वो आज की डेट में डिवाइड बाई थ्री होके ट्रेड होगा, ठीक है। यही रीजन है कि आज की डेट आप ये देख रहे हैं कि दो सौ पैंसठ रुपये के आसपास मिल रहा है, दो सौ चालीस, दो सौ बयालीस रुपये के आसपास मॉर्निंग में देखने को मिल रहा था और यहाँ पे नौ परसेंट के आसपास अपवर्ड मूवमेंट हुई है उसके बाद, ठीक। अब एज ए Retail निवेशक हमें ये समझना होता है कि क्या करंट प्राइस पर हम बाई कर सकते हैं या नहीं, ठीक है। उसके लिए प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखिए तो क्लियरली ओवर वैल्यूड है, ओवर वैल्यूड होने के साथ ही साथ हमें ये भी देखना होता है कि डिमांड क्या रहती है इसकी और प्रोडक्ट सेगमेंट क्या है। प्रोडक्ट सेगमेंट और बिजनेस अगर हम समझ जाते हैं राइट, तो हम कॉन्फिडेंटली ऐसे स्टॉक्स में जो कि ओवर वैल्यूड है इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बाई कर सकते हैं। क्योंकि आप टाइटन लिमिटेड की अगर बात करें तो टाइटन जब तीन सौ रुपये का था तब भी ओवर वैल्यूड था, अब ढाई हज़ार रुपये के आसपास है तब भी ओवर वैल्यूड है। ठीक है, चलिए stock market में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके पास एक डीमैट अकाउंट ऑलरेडी होगा, है या नहीं है तो दूसरा डीमैट अकाउंट ओपन करिए एंजल वन एंजल ब्रोकिंग के साथ, क्योंकि यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है। साथ ही साथ पहले साल का जो एएमसी है वो भी फ्री है। ठीक है, इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं लॉन्ग टर्म स्टॉक्स बाई करके होल्ड करने के लिए, क्योंकि इन्वेस्टमेंट पर यहाँ पर कोई भी ब्रोकरेज नहीं है। जनरली होता क्या है, मान लीजिए कभी-कभी आपके पास ज़ेरोधा है, एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है, जैसे कि 2020 मार्च में थी, उस दिन ज़ेरोधा काम करना बंद कर दिया अगर, तो आप एंजल वन का इस्तेमाल कर सकते हैं। मान लीजिए एंजल वन ने काम करना बंद कर दिया तो ज़ेरोधा का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए वापस आते हैं यहाँ पे IEX पे। तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिए तो जो डिविडेंड यील्ड है IEX का ओवरऑल 0.55% के आसपास है। रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे 48% के आसपास है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 62% के आसपास है। क्लियरली यहाँ पे एक ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है इस कंपनी का, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, राइट। और जो हम बिजनेस की बात कर रहे थे, प्रोडक्ट सेगमेंट की बात कर रहे थे, तो अगर आप ध्यान दीजिए तो IEX जो है अपने सेक्टर में monopoly business 95% monopoly business hold करती है। तो मैं हमेशा इस बात पे फोकस करता हूँ कि अगर कोई भी बिजनेस आपको मोनोपोली दिख गया, stock market में लिस्टेड है, पिडिलाइट जैसे, HUL जैसे, मैरिको जैसे, तो ऐसे स्टॉक्स हमारी पोर्टफोलियो में ज़रूर होने चाहिए। भले ही 5 शेयर्स हम बाई करके रखें, धीरे-धीरे उसको 35-40 शेयर्स कर लें लॉन्ग टर्म में, तो ऐसे स्टॉक्स आपको मल्टी बैगर रिटर्न्स जरूर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे ध्यान से ऑल टाइम चार्ट देखिए तो ये स्टॉक मात्र एक सौ साठ रुपये के आसपास हुआ करता था 2018 में, इसमें गिरावट हुई एक सौ बीस रुपये के आसपास आया 2019 में, उसके बाद से एक ज़बरदस्त यहाँ पे चार्ट पैटर्न बनाता हुआ चल रहा है। तो ऐसे स्टॉक्स जो कि आपको हमेशा हायर हाई हायर लो वाला पैटर्न बनाते हुए देते हैं, राइट, ऐसे स्टॉक्स में आप कभी भी बाई करिए, बस लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करिए। ये पेशेंस होना चाहिए हमारे पास लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने का, तो हम अच्छा खासा रिटर्न्स पा सकते हैं। और अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न पे आप ध्यान दीजिए तो प्रमोटर के पास कोई शेयर होल्डिंग नहीं है। जनरली ऐसे स्टॉक्स हम बाई नहीं करते हैं जिनमें प्रमोटर शेयर होल्डिंग ना हो, बट आप ध्यान दीजिए तो कुछ ऐसी अच्छी कंपनियां हैं जिनमें कि प्रमोटर शेयर होल्डिंग नहीं है, बट कंपनी का परफॉर्मेंस बेहतरीन है। यहाँ पे पब्लिक के पास 40% है और इम्पॉर्टेंट बात बाकी बचे यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस हैं। हमेशा इस बात पे फोकस करता हूँ, अगर आपको इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग दिख रही है राइट, तो इसका मतलब क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स ने इन्वेस्टमेंट कर रखा है, कुछ ना कुछ बात जरूर होगी, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, तभी क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स ने इन्वेस्टमेंट कर रखा है। ठीक, अब यहाँ पे ध्यान दीजिए इस पर्टिकुलर चार्ट में, तो आप देखिए 2 दिसंबर के दिन ये स्टॉक करीब सात सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था। ठीक है, अब डिवाइड बाई थ्री हो गया, दो सौ चालीस रुपये के आसपास लिस्ट हुआ, दो सौ चालीस से दो सौ साठ रुपये के आसपास ऑलरेडी जा चुका है। हमारी स्ट्रेटेजी क्या होती है, ऐसे अच्छे स्टॉक्स में तीन परसेंट की किसी के दिन गिरावट हो तो हम बाई करते हैं, एस I P करते हैं ऐसे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स में। ठीक है, तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, आप देख सकते हैं टू इज टू वन की रेशियो का bonus share अनाउंस हुआ था, जिसकी कि एक्स बोनस डेट आज के दिन है, यानी कि तीन दिसंबर दो हज़ार इक्कीस। और यही रीज़न है कि आज के दिन ये स्टॉक दो सौ साठ रुपये पे ट्रेड कर रहा है, क्योंकि शेयर प्राइस जो दो दिसंबर को था वो सीधे सीधे डिवाइड बाई थ्री हो चुका है। तो ये mostly most of the investors को पता नहीं रहती कि भाई हमें ये न्यूज़ में आता है कि एकदम से चलो सस्ता हो गया, चलो बाई कर लेते हैं, बट हमें पता नहीं रहता है कि क्यों ये सस्ता हुआ है कल की रेट से। ठीक है, और अगर आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, जो फेस वैल्यू इनका दस का था उसको स्प्लिट करके नए फेस वैल्यू वन में कर दिया था ट्वेंटी एटीन में। ठीक, आज के दिन दो सौ साठ रुपये का प्राइस है, मल्टीप्लाई कर देते हैं टेन से, क्योंकि ये जो स्प्लिट हुआ था प्राइस भी एडजस्ट होता है, राइट। छब्बीस सौ रुपये का प्राइस हो गया, और इसको मल्टीप्लाई करें तीन से, सेवेंटी टू हंड्रेड के आसपास यहाँ पे शेयर प्राइस हो जाता है। तो क्लियरली बहत्तर सौ रुपये का शेयर अगर होता इंडियन एनर्जी एक्सचेंज तो हमें बहुत ही ज़्यादा महंगा लगता है एज ए Retail निवेशक। ढाई सौ रुपये का शेयर है तो अगर हमें महंगा लग रहा है तो I think हमें सोचने की ज़रूरत है कि भाई अच्छे स्टॉक्स एक्चुअली में क्या होते हैं। ठीक है, चलिए अब कोई भी स्टॉक, कोई भी कंपनी bonus शेयर इशू करती है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो फंडामेंटली स्ट्रांग ही है। NCL research and financial services देखिए एक रुपये पचपन पैसे का शेयर है, डिविडेंड नहीं दे रही है, रिटर्न ऑन इक्विटी है ही नहीं, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है ही नहीं, दो हज़ार तेरह के बाद से इसमें ग्रोथ दिखी नहीं है। लेकिन अगर इसका रिकॉर्ड देखिए तो आप देखिए यहाँ पे ट्वेंटी फोर्टीन में फोर इस टू वन का रेशियो का bonus शेयर इशू किया, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में वन इस टू वन की रेशियो का bonus शेयर, और Stock Split ट्वेंटी फोर्टीन में फेस वैल्यू दस का कर दिया था दो का, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में यहाँ पे फेस वैल्यू कर दिया था एक का। अगर हम इसकी स्प्लिट और बोनस को एडजस्ट कर देते हैं, bonus शेयर प्राइसेस को एडजस्ट कर देते हैं, तो अराउंड एटी रुपये पर शेयर ये हो जाता है। ठीक है, और इसका ध्यान देंगे तो मार्केट कैपिटलाइजेशन अस्सी करोड़ से कम है, मार्केट कैपिटलाइजेशन अस्सी करोड़ से कम है, अस्सी रुपये का शेयर है। अगर हम ये बोनस वगैरह हटा दें, स्प्लिट वगैरह हटा दें, और इसके ओवरऑल जो फाइनेंशियल्स हैं वो वीक हैं, तो I think आपको समझने की ज़रूरत है कि ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं करना है। I think अगर वीडियो आप हमारी फॉलो करते होंगे राइट, तो आपको क्लियरली पता होगा कि हम फंडामेंटल एनालिसिस जो करते हैं सटीक तरीके से करते हैं और उस पर ट्रस्ट करते हुए इन्वेस्टमेंट करते हैं। अब यहाँ पे प्रमोटर्स केवल तीन परसेंट, बाकी बचे पब्लिक, यहाँ पे कोई इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है ही नहीं। और अगर आप ध्यान देंगे यहाँ पे fundamental profit and loss statements का, तो देखिए नेट सेल्स आपको घटती हुई दिखाई दे रही है। 2017 में साढ़े सात करोड़, यहाँ पे केवल डेढ़ करोड़ रुपए के आसपास नेट सेल्स है। और profit before tax, negative profit before tax था 2017 में, यहाँ पे केवल एक हज़ार, दो हज़ार, अब पता नहीं कितने हैं यहाँ पे, एक लाख भी अगर मान लें तो ये प्रॉफिट जो है ऐसी कंपनियों के लिए जो कि 80 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन होल्ड करते हैं, बहुत ही कम है, बहुत ही माइन्यूट है। तो बेसिकली ओवरऑल देखिए आप छियासी का करोड़ का market capitalisation, price to earning बिल्कुल जीरो, अर्निंग वगैरह यहाँ पे देखा जाए तो कोई भी अर्निंग नहीं कर रही है कंपनी। तो प्रॉफिटेबिलिटी के मामले में देखा जाए तो बहुत ही कम प्रॉफिटेबिलिटी है इसकी, और एक ग्रोथ, सस्टेनेंस ग्रोथ मॉडल नहीं है। सस्टेनिंग ग्रोथ मॉडल अगर नहीं है किसी भी कंपनी में तो हम उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं। ठीक है, तो I think आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि भाई आई ई एक्स कैसी कंपनी है, कितनी स्ट्रांग है फंडामेंटली, और कैसे हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं आई ई एक्स में लॉन्ग टर्म के लिए। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी और इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। यहाँ पे हमने फंडामेंटल एनालिसिस कर रखी है ट्रेड ब्रेन्स पोर्टल के पे, और ट्रेड ब्रेन्स पोर्टल पे आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री फीचर्स हैं इनके, कई सारे पेड प्रीमियम ऑप्शंस भी हैं जो कि आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। और इन्होंने रिसेंटली लॉन्च किया हुआ है एंड्रॉयड ऐप, तो एंड्रॉयड ऐप भी गूगल पोर्टल से आप डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से आप फंडामेंटल एनालिसिस कर सकते हैं स्टॉक्स की। और जाते जाते यहाँ पे एक छोटा सा डिस्क्लेमर कि भाई किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं होता हमारी वीडियोज़ में कि आप स्टॉक्स में ब्लाइंडली इन्वेस्टमेंट करिए। हम आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं ताकि आप सीख सकें और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बन सकें stock market में।